Hello friends, welcome to WsCube Tech. मैं वीरेंद्र। आज का हमारा टॉपिक है टॉप थर्टीन, मतलब दस से भी ज़्यादा हम कुछ Content Writing tools देखने वाले फ्री वाले, जो आपकी राइटिंग को इंप्रूव कर सकते हैं, आपकी ग्रामर को ठीक कर सकते हैं, प्लेगरिज्म चेक करने में हेल्प कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट्स क्लिक करना है कोई वेबसाइट से उसमें हेल्प कर सकते हैं, आपको लिखते टाइम टाइम कम टाइम में ज़्यादा वर्ड कैसे लिखना है वो इंप्रूव कर सकते हैं, प्लस आप एक डिस्ट्रैक्शन फ्री इन्वायरमेंट कैसे बना सकते हैं आपकी राइटिंग को लिखते टाइम, ताकि आप थोड़ा अपना टाइम भी बचाएं और प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव कर पाएँ। तो ऐसे बहुत अच्छे अच्छे टूल्स हैं जो फ्री वाले हैं, हम सारे वन बाय वन एक्सप्लोर करने वाले हैं आज इस वीडियो में। तो फर्स्ट टूल जो है वो है ग्रामरली। ग्रामरली का जो फ्री वर्जन है उसमें आप बहुत सारे फीचर्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ग्रामर इंप्रूव कर सकते हैं, spelling mistakes, typos, punctuation errors, वो ईजिली आप वहाँ पे शो कर देता है आपको और ठीक कर सकते हैं। उसका क्रोम एक्सटेंशन अवेलेबल है, तो जहाँ पर भी आप यूज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल गूगल डॉक्स में यूज़ कर रहे हैं, वर्डप्रेस के अंदर यूज़ कर रहे हैं, ईमेल लिखते टाइम कोई मिस्टेक दिख रही है आपको, सोशल मीडिया पे लिंक्डइन, फेसबुक, ट्विटर पे कोई कैप्शन लिख रहे हैं, वहाँ पर भी कोई मिस्टेक ग्रामेटिकल वाली है तो वहीं पे इंस्टेंटली दिखा देता है, वहीं पे आप ठीक कर सकते हैं। तो बहुत सारे बेनिफिट्स है ग्रामरली के, जो एक अच्छे राइटर्स होते हैं, ऑथर्स होते हैं, सोशल मीडिया मैनेजर्स होते हैं, ब्लॉगर्स होते हैं, उनको ये टूल यूज़ करना ही करना चाहिए। देन सेकंड टूल है अपना ऊबर सजेस्ट। ऊबर सजेस्ट भी एक फ्री टूल है जिसका पेड वर्जन है। तो ऊबर सजेस्ट में क्या होता है कि कीवर्ड रिसर्च के लिए one of the best tools है ये। और इसमें क्या होता है कि दिन की आपको डेली की थ्री फ्री सर्चेज मिलती है, जिसमें आप क्या कर सकते हैं, कीवर्ड रिसर्च भी कर सकते हैं, कॉम्पिटिटर्स की रिसर्च भी कर सकते हैं, और वहाँ पे देख सकते हैं कि कौन से पोस्ट पे सबसे ज़्यादा शेयर आते हैं, लाइक आते हैं। फॉर एग्जांपल आपका कोई टॉपिक लिख रहे हैं, उस पर कीवर्ड रिसर्च करनी है, तो वहाँ पे वो आपको कीवर्ड वॉल्यूम दिखाएगा, वहाँ पर देख सकते हैं कि उस पर बैकलिंक्स कहाँ पे है। तो दिन की थ्री फ्री सर्चेज मिलती है आपको, तीन के तीन के बाद आपकी लिमिट खत्म हो जाती है। तो ये बहुत अच्छा टूल है कीवर्ड रिसर्च के लिए, कंप्यूटर एनालिसिस के लिए। आप एज ए Writer, Blogger या फिर SEO में आप काम करते हैं तो ये बहुत टेक सेवी टूल है। देन थर्ड टूल है answer the public. Answer the public tool भी एक कीवर्ड रिसर्च टूल ही है, जहाँ पर आपको वॉल्यूम नहीं दिखाता लेकिन बहुत सारे क्वेश्चंस दिखाता है। जो भी आप टॉपिक डालेंगे उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन जो भी गूगल पे सर्च में आते हैं वो दिखा देता है आपको सारे। तो इनकी हम तीनों की एक बार हम देख लेते हैं कि कैसे वर्क करते हैं। तो इसे ग्रामरली की बात करें, ग्रामरली के ऊपर मैं कंप्लीट ट्यूटोरियल बना रखा है, उसके अलावा हम थोड़ा सा ब्रीफ में देख लेते हैं ग्रामरली कैसे वर्क करता है। फॉर एग्जांपल मैं गूगल डॉक्स यूज़ कर रहा हूँ, तो गूगल डॉक्स में फॉर एग्जांपल मेरे पास एक आर्टिकल है, उसका मुझे ग्रामरली से चेक करना है। तो ग्रामरली एक्सटेंशन मैंने डाउनलोड किया हुआ है, तो सिंपली मैं यहाँ से ग्रामर चेक कर सकता हूँ। इस इस डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी स्पेलिंग मिस्टेक्स होगी, टाइपोज होंगे, पंक्चुएशन एरर्स होंगे, वो मुझे सजेशन में दिखा देगा यहाँ पर क्या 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 मिस्टेक्स हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे चेक किया और इसने मुझे दिखा दिया कि यहाँ पर ये आपको हटा सकते हो, यहाँ पे सम टाइम समटाइम्स के बाद में फुल स्टॉप आना चाहिए, तो मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ सजेशन को। यहाँ पे फुल फुल स्टॉप आना चाहिए था, तो ये कुछ मिस्टेक्स थे वो दिखा दी। अगर और कुछ मिस्टेक्स होती, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं अगर मिस्टेक्स कर देता हूँ कुछ और, तो ये सारे हाईलाइट कर देगा।
जैसे मैं यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक थी तो यहाँ पर आप इसने सजेस्ट कर दिया कि स्पेलिंग मिस्टेक थी आपकी, कहीं ग्रामेटिकल मिस्टेक होगी वो भी आपको दिखा देगा। तो इसलिए ग्रामरली गूगल डॉक्स में यूज़ कर सकते हैं। बाकी बहुत सारे टूल जो आप ऑनलाइन टूल्स यूज़ करते हैं, चाहे वर्डप्रेस वेबसाइट पे आप वर्क कर रहे हैं, ब्लॉगर पे वर्क कर रहे हैं, ईमेल्स लिख रहे हैं, तो सारी जगह आपका ग्रामरली एक्सटेंशन वर्क करता है ऑनलाइन और आपको सजेशन देता है फ्री में। देन दूसरा टूल हमने बात की थी ऊबर सजेस्ट की। तो ऊबर सजेस्ट टूल में क्या करते हैं कि कीवर्ड सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे सर्च करना वर्डप्रेस सिक्योरिटी। वर्डप्रेस सिक्योरिटी पे मैं कुछ समझ लीजिए आर्टिकल लिख रहा हूँ और मुझे देखना है कि इंडियन ऑडियंस क्या सर्च कर रही है वर्डप्रेस सिक्योरिटी से रिलेटेड चीज़ें, तो मैं यहाँ पे ऊबर सजेस्ट को यूज़ कर लूँगा। बहुत सारे कीवर्ड्स मुझे मिल जाएंगे, उनकी SEO डिफिकल्टी के भी साथ भी दिखा देगा ये। तो फर्स्ट तो एग्जैक्ट इस कीवर्ड में वॉल्यूम कितनी है, 480 है, SEO डिफिकल्टी 69 है। अब इसने टूल्स, अब इसने कीवर्ड्स दिखा दिए। वर्डप्रेस सिक्योरिटी पे इसने दिखा दिया कि 480 वॉल्यूम है, वर्डप्रेस सिक्योरिटी प्लगइन्स पे 880 वॉल्यूम है। मैं चाहूँ तो फिर अब उसमें आइडिया मिल गया कि मुझे वर्डप्रेस सिक्योरिटी प्लगइन्स पे एक आर्टिकल कवर करूँ तो इस पर अच्छी वॉल्यूम है, 880 पर मंथ वॉल्यूम आ रहा है India के अंदर। Then WordPress security checklist search करते हैं, कितने लोग सर्च करते हैं, आपको मिल गया आइडिया। और व्यू वॉल पे करेंगे तो और सारे कीवर्ड आइडियाज़ दिखा देगा। इसके अलावा यहाँ पर जैसे कि मैं इस पर सर्च करूँ वर्डप्रेस सिक्योरिटी पे, तो इसमें कौन-कौन से पेजेस वर्डप्रेस सिक्योरिटी पर रैंक कर रहे हैं गूगल पर, वो यहीं पे मुझे पता चल जाएगा कि सबसे फर्स्ट website W P beginner जो इस कीवर्ड पर रैंक कर रही है, देन किंस्टा रैंक कर रही है, देन सुकुरी कर रही है, देन वर्डप्रेस की खुद की website, then get extra, code in W W P. तो ये कुछ वेबसाइट्स है जो कि इस कीवर्ड पे रैंक कर सकती है। मुझे यहाँ पे मैं इनको ओपन करके न्यू टैब में देख सकता हूँ कि इन्होंने कैसे आर्टिकल कंटेंट को कवर किया है। तो ये एक आपका टाइम बचाता है काफ़ी। देन थर्ड टूल हमने बात करी थी आंसर द पब्लिक की। तो आंसर द पब्लिक भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर मैं समझ में चेक कर लेता हूँ वर्डप्रेस सिक्योरिटी और यहाँ पे मैं सर्च कर दूंगा। यहाँ पर भी आप कंट्री डिफाइन कर सकते हैं कि कौन से कंट्री के अकॉर्डिंग आपको कीवर्ड्स देखने हैं, जो क्वेश्चंस हैं वो देखने हैं। और क्वेश्चंस इसलिए इंपॉर्टेंट है रिसर्च करना क्योंकि आजकल जैसे कि वॉइस सर्च ऑप्टिमाइजेशन की बात करते हैं हम, तो वॉइस सर्च ऑप्टिमाइजेशन का मतलब है कि लोग क्या करते हैं कि जैसे आज डिजिटल असिस्टेंट टूल टूल्स है जो वॉइस असिस्टेंट के साथ वर्क करते हैं, जैसे कि अलेक्सा है, गूगल असिस्टेंट है, सीरी है, इनमें लोग क्या करते हैं क्वेश्चंस पूछते हैं। तो आपके आर्टिकल कंटेंट वेब पेज वहाँ पे क्वेश्चन ज़्यादा होंगे, जो क्वेश्चन लोग पूछते हैं तो आपके वहाँ पे ट्रैफिक आने के चांसेस इंप्रूव हो जाते हैं। तो इसने दिखा दिया मुझे क्वेश्चंस कुछ, जैसे कि वाई वाले क्वेश्चंस हैं तो इसने दिखा दिया why WordPress security is important, what is WordPress security auditing, how to use WordPress security plugins, which WordPress security plugin, what is WordPress security audit log. तो ऐसे क्वेश्चन दिखा दिए। फिर मैं प्रीपोजिशन पे आऊँ तो यहाँ पे और इसने बहुत सारे कीवर्ड्स दिखा दिए मुझे। तो इस टूल से क्या होता है, बहुत सारे क्वेश्चंस कीवर्ड्स आपको मिल जाते हैं। तो लास्ट में क्या होता है कि कुछ जो भी वर्डप्रेस सिक्योरिटी से जुड़े क्वेश्चंस या फिर कीवर्ड्स जो गूगल पे सर्च में आते हैं वो सारे उन्होंने पूरी दिखा दी। तो यहाँ पे पूरी लिस्ट मिल जाती है आपको, बहुत सारे कीवर्ड्स लॉन्ग टेल कीवर्ड्स भी मिल जाते हैं। हम फोर्थ टूल की बात करते हैं हेमिंगवे। हेमिंगवे भी आपका राइटिंग और एडिटिंग को इम्प्रूव करने के लिए टूल है। तो क्या करेंगे, हेमिंगवे टूल में आप अपना कंटेंट पेस्ट करेंगे। तो इसमें क्या होता है कि आप अपना कंटेंट पेस्ट करते ही आपको इसमें जो भी एरर्स हैं आपके ग्रामर से जुड़े हुए, या फिर आपका सेंटेंस कॉम्प्लेक्स है, सेंटेंस की लेंथ अच्छी नहीं है, या फिर कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स यूज़ कर रखे हैं, सेंटेंस को शॉर्ट करने का आपको सजेशन मिल जाता है, पैसिव वॉइस ज़्यादा यूज़ कर रखी है उसका सजेशन मिल जाता है। जैसे कि इसमें कलर में हाईलाइट करता है, यहाँ पे ऑरेंज कलर का मतलब है कि आपका सेंटेंस जो है वो काफ़ी लेंथी है, मतलब ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा का है, तो आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं। और रेड हाईलाइट का मतलब यहाँ पे है कि आपका सेंटेंस कॉम्प्लिकेटेड है, यूजर को समझने में दिक्कत हो सकती है, इसको रिफ्रेश करके थोड़ा अच्छा इंप्रूव कर सकते हैं। देन यूटिलाइज को यहाँ पे इसने कर दिया है पर्पल कलर का, इसका मतलब है कि आप कुछ ईजी वर्ड यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पे। देन ये सारे कुछ अलग अलग इसमें मार्क करता है, जिससे आप देख के अपनी राइटिंग, अपना कंटेंट जो है उसकी एक्यूरेसी को, उसको रीडेबिलिटी को बहुत अच्छे से इंप्रूव कर पाते हैं। एडिटिंग और प्रूफ रीडिंग जब करेंगे तो आपका हेमिंगवे अच्छा टूल है एडिटिंग और प्रूफ रीडिंग के लिए। देन फिफ्थ टूल है फोकस राइटर। फोकस राइटर एक ऐसा टूल है जो आपको एक डिस्ट्रैक्शन फ्री एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है। आप इसकी डेस्कटॉप ऐप अवेलेबल है, तो फोकस राइटर पे जाके इसको आप अपने डेस्कटॉप पे डाउनलोड कर लेंगे, विंडोज़ पे या फिर लाइनक्स जहाँ पे यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर एक अलग ही एनवायरनमेंट देगा राइटिंग का, जहाँ पे आपको दूसरी ऐप्स वगैरह शो नहीं होगी, जिससे कि आपको होता है कि डिस्ट्रैक्ट नहीं होते। जैसे ब्राउजर में हम गूगल डॉक्स यूज़ कर रहे थे, बहुत बार हम ब्राउजर में कुछ और सर्च करने के लिए चले जाते हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स ओपन कर लिए, तो आपका टाइम वेस्ट हो जाता है। ये करता है फोकस करने पे प्रोवाइड करता है अपने को। उसके अलावा क्या होता है कि इसमें और, और फीचर्स भी है, ग्रामर से जुड़े कुछ टिप्स वगैरह, सजेशन वगैरह भी देता है। टाइमर लगा सकते हैं आपकी, मुझे अगर दो घंटे का टाइम है और मुझे 500-700 वर्ड लिखना है, तो कैसे मैं पहले वो टाइमर लगा लूँ और मुझे दिखा देगा, अलार्म सेट कर सकते हैं। तो कुछ ये कुछ फोकस राइटर के फीचर्स हैं। देन सिक्स टूल है बस सुमो। बस सुमो टूल क्या करता है, कंटेंट रिसर्च में हेल्प करता है आपको। जैसे बस सुमो ओपन कर लेता हूँ मैं, तो यहाँ पर बस सुमो आप कुछ भी सर्च करेंगे तो आपको दिखा देगा कि कौन सा कंटेंट इस पर रैंक कर रहा है, उन्होंने उनके सोशल मीडिया पे शेयर्स कितने हैं, फॉर एग्जांपल फेसबुक पे कितने लोगों ने इसको शेयर किया है, ट्विटर पे कितने लोगों ने शेयर किया है, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर दिखा देगा। जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ वर्डप्रेस सिक्योरिटी, तो वर्डप्रेस सिक्योरिटी पे कौन से आर्टिकल है जिन पे अच्छा वहाँ पर सोशल मीडिया पे शेयर वगैरह है। जैसे कि फेसबुक पे इस आर्टिकल को 2.1 के लोगों ने शेयर किया है, ट्विटर पे 127 लोगों ने शेयर किया है, टोटल एंगेजमेंट कितनी आई है सोशल मीडिया के थ्रू, व्यू एनालिसिस रिपोर्ट, काफ़ी सारे फीचर्स है कि लास्ट आपको सिक्स मंथ्स का देखना है, लास्ट वन मंथ का देखना है, लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स का देखना है, तो सारा डेटा आप चेक कर सकते हैं। कंटेंट रिसर्च में काफ़ी हेल्प करता है आपको। देन सेवन टूल है Google keyword planner. Google keyword planner keyword search tool है गूगल का खुद का। तो वो आपको कोई भी टॉपिक पे कर रहे हैं तो वहाँ पर आप कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं प्रॉपर, आपको सजेशन दे देता है कीवर्ड्स के, उनकी डिफिकल्टी दिखा देता है कि लो है, मीडियम है, हाई है। और जो भी कंटेंट लिखेंगे उससे पहले आपको कीवर्ड रिसर्च तो करनी होती है, क्योंकि आपको ट्रैफिक भी लेके आना है अपने कंटेंट के ऊपर। और इसका ये है कि ऊबर सजेस्ट की तरह इसमें लिमिटेड सर्चेज नहीं है, आप मल्टीपल या फिर बहुत सारी मतलब बहुत सारे अनलिमिटेड सर्चेज डेली के आप कर सकते हैं इसके ऊपर। जिसमें मैंने कीवर्ड प्लानर ओपन कर लिया, तो यहाँ पे ये फ्री टूल है, जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ वर्डप्रेस सिक्योरिटी, कंट्री भी सेलेक्ट कर सकता है, मैंने जैसे इंडिया सेलेक्ट कर रखा है अभी। तो वर्डप्रेस सिक्योरिटी उसने दिखा दिया कि हंड्रेड टू वन के मंथली वॉल्यूम है इसकी कीवर्ड की गूगल के ऊपर। देन बाकी जो रिलेवेंट कीवर्ड जो बनते हैं कि और लोग क्या सर्च करते हैं वर्डप्रेस सिक्योरिटी से जुड़ी हुई चीज़ें, जैसे वर्ड पेंस वर्ड फेंस प्लगइन है उसके बारे में लोग सर्च करते हैं, all in W P security search करते हैं, वर्डप्रेस वल्नरेबिलिटी सर्च करते हैं, और कितने लोग सर्च करते हैं वॉल्यूम में दिखा दी कि one K to ten K, hundred to one K. और कॉम्पिटिशन क्या है, मतलब इस पर अगर आप कंटेंट क्रिएट करते हैं तो इस कीवर्ड पे आप टारगेटिंग कर रहे हैं तो आपके सामने कंपटीशन कितना है, लो है, मीडियम है, हाई है। तो आपको ज़्यादा ट्राई करना चाहिए कि लो कंपटीशन वाले कीवर्ड्स पिक करने चाहिए आपको ज़्यादातर। देन हम एट टूल की बात करते हैं, डुप्ली चेकर। डुप्ली चेकर जो है फ्री में प्लेगरिज्म चेक करने के लिए टूल है। तो इसके ऊपर मैंने पूरा ट्यूटोरियल भी बना रखा है, उसको आपको डिटेल में चेक कर सकते हैं। डुप्ली चेकर क्या करता है कि जैसे मेरा एक कंटेंट है, इसको मैं यूज कॉपी पेस्ट कर लूँगा और यहाँ पे डुप्ली चेकर में आऊँगा, डुप्ली चेकर में अपना कंटेंट पेस्ट करूँगा और यहाँ पे प्लेगरिज्म चेक करके दिखा देगा फ्री में कि कितना परसेंट यूनिक है मेरा कंटेंट और कितना परसेंट डुप्लीकेट है। तो उसको आप ठीक कर सकते हैं। ये फ्री टूल है जिसमें आपको वन गो में आप थाउजेंड वर्ड चेक कर सकते हैं। देन नाइन्थ टूल है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वर्डप्रेस यूजर्स है उनके लिए, वो है Yoast SEO plugin. Yoast SEO plugin अब SEO के साथ साथ इंप्रूवमेंट के साथ साथ रीडेबिलिटी की इंप्रूवमेंट भी आपको सजेशन मिलती है। आपने अपनी वेबसाइट पे SEO Yoast SEO download कर लिया, इंस्टॉल कर लिया, एक्टिवेट कर लिया, देन उसके बाद जो भी आप कंटेंट पब्लिश करने जाएंगे वहाँ पे आपको दिखा देगा कि आपका SEO स्कोर क्या है, आप क्या क्या इंप्रूव कर सकते हैं। मेटा टैग्स इसमें डिफाइन कर सकते हैं, मेटा टाइटल, मेटा डिस्क्रिप्शन, अपने यूआरएल जो है वो चेंज कर सकते हैं। देन वहाँ पे कीवर्ड, फोकस कीवर्ड डालेंगे तो आपको इंप्रूवमेंट्स दिखा देगा कि आपकी इंटरनल लिंकिंग नहीं है, एक्सटर्नल लिंकिंग नहीं है, इमेजेस में ऑल टैग मिसिंग है। तो आपके ओवरऑल SEO है उस पेज का या फिर आर्टिकल का वो इंप्रूव करने में बहुत हेल्प करता है। देन दूसरे रीडेबिलिटी की टिप्स भी इसमें दिखाता है। फॉर एग्जांपल आपके सेंटेंसेस बहुत लेंदी हैं तो वो दिखा देगा, पैसिव वॉइस ज़्यादा है तो वो दिखा देगा। कुछ सेक्शंस को आपने सब हेडिंग्स हेडिंग्स में डिवाइड नहीं कर, कर रखा प्रॉपर और लेंदी कंटेंट बन रहा है तो आपने स्ट्रक्चर प्रॉपर नहीं कर रखा तो वो भी सजेशन दे देता आपको। तो इससे आप अपनी राइटिंग की और SEO को इम्प्रूव कर पाते हैं। देन वर्ड काउंटर, इस टूल का नाम वर्ड काउंटर है तो ऐसा लगता है कि सिर्फ ये वर्ड काउंटिंग दिखाता होगा, लेकिन इसमें बहुत सारा कुछ और है। वर्ड काउंटर में क्या कि एक तो आपको वर्ड काउंट, करेक्टर्स काउंट सब कुछ दिखा देता है, आप लिखते टाइम वहाँ पे चेक कर सकते हैं, मतलब साइड में आपको दिखाता रहता है। दूसरा, ये यहाँ पे कुछ ग्रामेटिकल के सजेशन भी देता है कि आपके ग्रामर में कुछ मिस्टेक्स है, छोटी छोटी टाइपोज है, पंक्चुएशन एरर्स है, वो दिखा देता है। तीसरा, वहाँ पे आपको कीवर्ड्स भी दिखाता है कि आपने ये कीवर्ड कितनी बार यूज़ किया है। आपकी फॉर एग्जांपल आपको डेंसिटी का भी ध्यान रखना है कि मुझे थ्री परसेंट डेंसिटी रखनी है कीवर्ड्स की, तो वहाँ पे आपको साइड में सजेशन मिल जाते हैं। तो और भी बहुत सारे कुछ फीचर्स हैं जो आपको वर्ड काउंटर में मिलते हैं, फ्री वाला टूल है ये। देन इलेवन टूल है वो जो अपना गूगल डॉक्स है। गूगल डॉक्स जो है एम एस वर्ड के कंपैरिजन में थोड़ा सा बेटर टूल इसीलिए लगता है मुझे क्योंकि ये ऑनलाइन टूल है। तो जिसके साथ भी मुझे डॉक्यूमेंट शेयर करना है तो मुझे डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करके वहाँ पे अपलोड करने के कहीं पे सेंड करने के लिए ज़रूरत नहीं है। क्या कर सकते, डायरेक्ट जो लिंक है उस डॉक्यूमेंट की लिंक शेयर कर दो एंड यूजर जो है दूसरा जिसको भी चेक करना है वो अपने आप चेक कर सकता है।
और इसका अच्छा एक फीचर ये है कि आप उसकी सिक्योरिटी या प्रिवेसी है वो डिफाइन कर सकते हैं कि आप जो जिसको आप लिंक शेयर कर रहे हैं वो एडिट कर सकता है कि सिर्फ देख सकता है, या फिर किस किस को दिखाना है ये डॉक्यूमेंट, किसको नहीं दिखाना है, वो आप परमिशंस वहाँ पे यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। देन ट्वेल्थ टूल जो है वो है कैनवा। कैनवा में ये फीचर्स है कि आपको ग्राफिक डिज़ाइन इजीली कर पाते हैं, हैंडी टूल है। आपको फोटोशॉप में थोड़े टेक्निकल टूल्स है जो कि ग्राफिक डिज़ाइनर्स यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कैनवा टूल है जो कि हर कोई यूज़ कर सकता है। आप अच्छी फीचर्ड इमेज बना सकते हैं, यूट्यूब के लिए वर्क कर रहे हैं तो यूट्यूब के थंबनेल्स क्रिएट कर सकते हैं, सोशल मीडिया के लिए ग्राफिक्स बना सकते हैं इजीली। जो एक कंटेंट राइटर जो होते हैं उनको अपने समझ लीजिए ब्लॉगिंग कर रहे हैं आप, तो आपको हर पोस्ट की फीचर्ड इमेज क्रिएट करनी होती है, सोशल मीडिया पे पोस्ट क्रिएट करनी होती है, अपने ब्लॉग के अंदर कुछ इमेजेस डिजाइन करनी है, वो इजीली यहाँ पे टेम्पलेट्स मिल जाती है, इसके अकॉर्डिंग इजीली आप डिजाइन करके यूज़ कर सकते हैं। देन थर्टीन टूल है वो है निम्बस। निम्बस एक स्क्रीनशॉट कैप्चरिंग और स्क्रीन रिकॉर्डिंग टूल है जो कि फ्री में अवेलेबल है, जो आप क्रोम का एक्सटेंशन डाउनलोड कर लेंगे। फॉर एग्जांपल मुझे आज ये वाली शीट ही आपको दिखानी है, कोई स्क्रीनशॉट यूज़ करना है, तो यहाँ पे मैंने निम्बस यूज़ करके तो मैं निम्बस में जाऊँगा और सेलेक्टेड एरिया फॉर एग्जांपल मुझे करना है कि मैं जो सेलेक्ट एरिया कर रहा हूँ उसका स्क्रीनशॉट आ जाए मेरे पास। तो मैंने यहाँ पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया स्क्रीनशॉट देने के लिए कि ये कुछ कीवर्ड्स हैं वो आपको यूज़ करने चाहिए। तो इसका क्रिएट हो गया। इसको मैं स्क्रीनशॉट को एडिट भी कर सकता हूँ, मुझे कहीं पे हाईलाइट करना है कुछ तो मैं यहाँ एरो लगा दी फॉर एग्जांपल, और मार्कर यूज़ करना है वो भी मैं यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे क्रॉप करना अगर इसको मुझे और कर सकता हूँ, कुछ एरिया ब्लर करना है मुझे कोई नहीं दिखाना आपको तो मैं इसको ब्लर भी कर सकता हूँ। इस कीवर्ड को फॉर एग्जाम्पल मुझे नहीं दिखाना तो इसको ब्लर कर सकता हूँ। तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स है जो स्क्रीनशॉट कैप्चरिंग के साथ साथ कुछ आपको एडिटिंग उसमें करनी है स्क्रीनशॉट के अंदर ही, वो हेल्प करने में। जब आप गाइड बनाते हैं, ब्लॉगिंग करते हैं, कंटेंट में जब स्क्रीनशॉट का यूज़ करते हैं, गाइड्स दिखा रहे होते हैं, हाउ टू वाली प्रोसेस दिखा रहे हैं कहीं पे, तो बहुत हैंडी टूल है ये, आपको यूज़ करना चाहिए कंटेंट में, बहुत हेल्प करता है। तो कुछ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फ्री में टूल्स है Content Writing में, जो आप Content Writing करेंगे, ब्लॉगिंग करेंगे तो बहुत आपका टाइम सेव करेंगे, आपके बहुत सारी जो हेल्प करेंगे। जैसे स्क्रीनशॉट वाला हमने देखा अभी, ग्रामरली देखा, हेमिंगवे देखा, वर्ड काउंटर देखा, और डिस्ट्रैक्शन फ्री के लिए जैसे कि हमने फोकस राइटर देखा। तो बहुत ही बेस्ट टूल्स हैं फ्री में Content Writing के लिए। Thank you.